Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ लगातार जंतर मंतर पर महिला पहलवानों का धरना प्रदर्शन जारी है और उनके धरने प्रदर्शन में कई लोग शामिल हो रहे हैं, कई किसान शामिल हो रहे हैं और उनको समर्थन देते नजर आ रहे हैं। कई संगठन ब्रजभूषण को समर्थन कर रहे हैं, कई संगठन यहाँ पर महिला पहलवानों को समर्थन कर रहे हैं। लेकिन इस बीच जंतर मंतर पर जो लोग पहुंच रहे हैं उनसे मीडिया जो राय सलाह मशवरा लेती नजर आ रही है कि आपका क्या मानना है इस मामले पर, तो लोग अलग अलग राय अलग अलग प्रतिक्रिया देते नजर आ रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये मामला बहुत तूल पकड़ता है, देश की बेटियां हैं, जितने दिनों तक ये बैठी रहेंगी धरने प्रदर्शन पर उतने दिन तक इनकी ट्रेनिंग यहां पर कहीं ना कहीं छूटती नजर आएगी और वो देश के लिए नुकसान होगा, क्योंकि ये सारी एशियन चैंपियन, कोई ओलंपिक चैंपियन, कोई अलग अलग चैंपियन है, कोई कॉमनवेल्थ में जीती है, तो सबका ध्यान रखना है। तो इस वजह से इस मामले पर जल्द संज्ञान लेना चाहिए। तो जांच कमेटी का कहना है कि एफआईआर दर्ज हो चुकी है, वो अपना काम करती रहेगी, लेकिन इन्होंने कहा कि हमें एफआईआर पर भरोसा नहीं है। तो कई लोग यहां पर यह कहना है कि इस मामले पर राष्ट्रपति को फैसला लेना चाहिए, जल्द से जल्द इस धरने प्रदर्शन को खत्म कराना चाहिए। कई का यह कहना है कि केंद्र सरकार को अब खुलकर सामने आना पड़ेगा। तो कुछ ये कह रहे हैं कि योगी सरकार के पास जाकर हम ये मांग करेंगे कि इनका भी एनकाउंटर करा दो। दरअसल एक मीडिया इंटरव्यू के दौरान एक लड़के ने बात साफ कही कि जिस तरीके से माफियाओं का अंत इस समय उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं, हमारी मांग बस इतनी सी है कि एक और ये माफिया जो है, ये छुपा माफिया, इसका भी अंत कर दो, क्योंकि कम से कम उन माफियाओं ने दिन दहाड़े गोली चलाई, दिन दहाड़े हत्या करी, सबके सामने किया जो कुछ किया, लेकिन इस माफिया ने देश की बेटियों के साथ वो किया जो कोई नहीं करना चाहेगा, जिसको सोच को लेकर भी कहीं ना कहीं रोंगटे खड़े होंगे, क्योंकि ये वो बेटियां हैं जो देश का नाम रोशन करने के लिए अपने घर परिवार से दूर आती हैं, वो भी कुश्ती जैसे खेल में जिसकी पहचान लड़कों से जुड़ी रहती है। तो बड़ी हिम्मत तो पहले ही करती हैं, उसके बाद ये व्यक्ति हिम्मत तोड़ने का काम कर रहा है, मानसिक प्रताड़ित कर रहा है। तो हमारी मांग इतनी है योगी आदित्यनाथ से कि इस माफिया का भी अंत करा दो तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो जिस तरीके से मांग कर रहे हैं लोग अलग अलग, इस पर आपकी क्या राय है कि आपकी क्या मांग है? क्या सचमुच धरना प्रदर्शन खत्म करने के लिए जल्द से जल्द राष्ट्रपति को या केंद्र सरकार को या योगी आदित्यनाथ को कोई बड़ा कदम उठाना चाहिए? अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।